दोस्तों हम सभी जानते हैं कि जियो, एटेल और वोड़ाफोन आइडिया ने अपने रिचार्ज प्राइस को बढ़ा दिया है और जहां तक कि वेनिफिट के बारे में बात करें तो वेनिफिट में बहुत बरी वतलाव करती गई है जहां पर पहले आपको डिर जिबी करके BSNL में चले जाए लेकिन उनको मालूम ही नहीं है कि उनकी एडिया में BSNL का नेटवर्क स्पीड कैसा है क्या वहाँ पर इंटरनेट चलेगा या फिर नहीं चलेगा और वहाँ पर उनके एडिया में नेटवर्क BSNL का है या फिर नहीं है तो आज की इस वीडियो में म इस तरह से जान सकते हैं कि BSNL में आपके एरिया में इंटरनेट चलेगा या फिर नहीं चलेगा और चलेगा तो कितने रफ़तार में चलेगा कितना इंटरनेट स्पीर देगा साथ ही आप ये भी जान सकेंगे कि आपके एरिया में BSNL का 4G नेटवर्क है 3G है 4G प्लस है या 2G है या फिर कोई नेटवर्क नहीं है तो आएए आप इस वीडियो को देखिए छोटा सा वीडियो है जिसमें आपको सारा डीटेल में बता दिया हूं दोस्तों नेटवर्क के चेक करने वाला ये पोटल है जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्सर में है यहां पर आप तो सबसी पहले आपको अपना कैडियर में सेलेक्ट करना होगा बीएसलेल और उसकी बाद आपको अपना एडिया का नेटवर्क यहां से चुनना पड़ेगा मतलब आपके लोकेशन को यहां पर सर्च कर लेना है जैसे मैं यहां पर पतना सर्च कर लेता हूं पतना सर्च कर नीचे में आप समझे देखे यहाँ पर यह वाला जो color आता है इसमें कोई भी network नहीं है ठीक है यानि और दूसरे नंबर में जो blue वाला आएगा उसमें 2G network दसाया गया है green वाला में 3G network और उसके बाद वाला में 4G network ठीक है और उसके बाद जो है न वो 4G plus network और यहाँ पर जो network को देख सकती है चलिए अब जूम करते हैं और देखते हैं कि कैसा network आ रहा है यहाँ पर जूम करने के बाद आप देखेंगे कि ज्यादा तर green ग्रीन आ रहा है और यहाँ तक 2G वाला भी कई सारे आ रहे हैं जो कि green वाला भी आप देख सकते हैं जगा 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 ग्रीन वाला आ रहा है इसका मतलब 3G network है ठीक है और कहीं कहीं पर आपको 2G वेगरा भी वहां पर मतलब हलका सा blue आपको देखने को मिलेगा लेकिन यहां पर 5G वेगरा नहीं देखने को मिल रहा है ठीक है तो आप अपने area का network नक्से पर कुछ इस परकार से देख सकती है अब सवाल आता है speed का तो जस्ट आप ऊपर में यहां पर देखोगे option ठीक है इस पर आप क्लिक करोगे क्लिक करने के बाद यहां पर अब आपका network speed बताएगा कि भाई आपके area में network speed कैसा है speed check कैसे करेंगे तो यहां पर 0-5MB, 5-20MB, 20-80MB और 80-1GB तक जो color है वो बताया गया है कि हाँ green वाला में 5-20 रहेगा उसके बाद हलका yellow रहेगा तो यह रहेगा और पूरा जो rate रहेगा वो 1GB तक जो है speed आपको देखने को मिलेगा तो यहां पर अब जो है map पर हम लोग देखते हैं कि किस तरह से यह दर्जाता है बताता है map यहां पर देखो load होने में समय लगेगा लेकिन यहां पर आप देखोगे जहां जहां मैं गोला कर रहा हूँ यहां पर 0-5MB और 5-20MB कहीं कहीं पर दीख रहा है मतलब कहीं भी 80MB देखने को नहीं मिल रहा है जो MBPS स्पीड है वो देखने को नहीं मिल रहा है बाकि आप map पर देख सेकोगे थोरा सा zoom out करोगे तो आपको clear देख साएगा कि आपके area में छिटपूट गहीं कहीं network है और network का speed कितना है वो भी आपको देखने को यहां पर मिल जाएगा देखे आप लोग सोचते होंगे कि यह portal ऐसे ही बताता है तो मैं अब यहां आपको geo select करके बताता हूँ यहां पर सेलेक्ट किया location वही है same location अब यहां पर देखोगे network जो कि एक जाल की तरह बन गया है और यहां पर speed भी आप देखोगे तो गजब का यहां पर बताया है जा रहा है मतलब raid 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 ज्यादा तर raid आ रहा है यानि एक GB तक जो है speed हाला कि कहीं कहीं पर green भी आ रहे है और yellow भी आ रहा है लेकिन ज्यादा तर आपको raid raid देखने को मिलेगा ठीक है अच्छा अब जो network का checking है वो भी कर लेती है कि हाँ 5G है या लेकर क्या है वो भी चेक कर लेती है रिलांस जीयों का तो देखे एक जाल सा बन गया और जो जाल बना है ना इसमें आप देखोगे तो 5G और 4G यही दो network आपको देखने को मिलता है 5G 4G और 4G प्लस ठीक है 3G तो इसका है नहीं और एक जाल सा बन गया है 5G का जो कि आप द इस पीड चल रहा है चलेगा या फिर नहीं चलेगा इस पीड है या फिर नहीं यह चेक कर सकती है लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तो दोस्तों इस वीडियो में आपने देखा कि किस तरह से आप अपने एरिया में BSNL का network के की साथ-साथ उसका इस पीड भी चेक कर आया गया जो कि ज्यादा से ज्यादा maximum speed वहां पर 100 किया गया लेकिन वही BSNL के बारे में आपने देखा कि BSNL का network cheat put आ रहा था और उसकी बाद जो internet speed था वो भी आपने देखा अब मैं यह नहीं कहूंगा कि आप अपने number को port मत करवाईए क्योंकि आपके area में network है internet solo है कोई BSNL में put करना चाहती हैं बहिसक कराईए अगर internet speed चाहिए BSNL का तो आप इसका fiber connection ले सकती हैं और बाकी companyों से संस्ता आपको fiber plan BSNL का देखने को मिलेगा अगर इसके उपर detail में video चाहिए कि यह connection कैसे लेना है कैसे apply करना है क्या plan है तो आप लोग मुझे video के नीचे comment करके जर आप रची है जरूर से जरूर से जरूर शेयर करीगा ताकि उनको भी μεलो मालूँम चल से कि अपने area में BSNL का network वो चेक कर सके या फिर किसी वी जो situation है यह जो भी है उसका network वो चेक कर सकती है और speed भी चेक कर सकती है और यहाँ पर आप अपने area के नाम से सर्च कर सकती है यह दिजिए एजाजाद धन्यवाद और हाँ दोस्तों BSL का जो प्लान है ना इसके उपर एक अलग से वीडियो दे चुका हूँ अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है देख लिजिएगा धन्यवाद